Assalamualaikum guys, last video में exercise 6.3 हमने start की वी थी, तक्रिबान end हो गई है, बद 3-4 सवाल लेगे हैं उसके, तो उसकी को continue करते हैं, सबसे पहला question आज की वीडियो का कौन सा है, question number 11, आप question number 11 में condition का given है, लिखावे divide 600 biscuit among 5 boys, हमारे पाथ 600 biscuit है, पता नहीं कहां से इतने लाएं, बस है 600 biscuit, और ह से डिवाइड करना है कि यह वाली condition पूरी हो, कौन से condition? इस शेर्स आइन AP, उनके शेर्स जो हो, मतलब 5 लड़कों के पाथ जो biscuit आएंगे, तो उनका अप शेर्स निकाला तो वो AP के अंदर होना चाहिए, मतलब common difference, सेम होना चाहिए, जैसे अगर आपके पास 9 biscuit हो, और आप यह वाला काम करना है, और condition का given है, two smallest share together make one-seventh of what the other three boys get, मैं संजाता हूँ क्या सहीन है, सबसे पहले सवाल को स्टार्ट इस तरह करोगे, total 5 लड़के है, और उन 5 लड़कों का share AP के अंदर है, और उन 5 लड़कों का share AP के अंदर है, तो आपने सवाल को easy बनाने के लिए और ब पान हो जाएगा आपके लिए, जब भी पांच नंबर AP के अंदर हैं तो आप यह लड़कों के, a-d, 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 a, a-d, a, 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 plus 2d, सभी, पहली भी बताया था, दुबारा बताता हूँ, अगर तीन नंबर होगे, तो आप क्या करोगे, a-d, a-d, फिर a, और फिर a-d, सभी, अगर तीन नंबर है तो आप यहाले लट करते हो, और अगर चार नंबर होगे, तो आप क्या लट करोगे, a-3d, फिर a-d, फिर a-d, और a-3d, सभी, तो अगर कोई भी तीन नंबर AP के अंदर होगे, तो आप यह लट करोगे, चार नंबर AP के अंदर होगे, तो य कितने थे 600 से डिवाइड करो न आप तो टोटल बिस्किट कितने 600 तो अगर उनके सब के शेयर को हम सम करेंगे तो टोटल कितना आएगा 600 आएगा टोटल 5A है तो मैंने क्या लिख दिया 5A माइनस 2D इस पॉजिटिव 2D से से कैंसल माइनस D इस दी से कैंसल तो आपके बास है अब आप वहां करना है से जो 2 स्मॉले कोन से होंगे यह वाले होंगे अगर डि ग्रeater है लोगा तभी यह वाले स्मॉल होंगे मतलब इस तरह हो और अगर डि ग्रेटर दन जीरो होगा तभी यह सबसे छोटा होगा यह उससे बड़ा यह उससे बड़ा करते-करते, मतलब इस तरह increase हो रहे होंगे, आगर d greater than 0 होगा, तो smaller share कौन से है, यह वाले, a-2d और a-d, यह smaller share, इनका sum, सवाल में का लिखा है, इनका sum बराबर है 1 over 7, और बाकी जो 3 है, उनके sum के, तो जो smallest है, उनका sum बराबर है 1 over 7 times, जो बाकी 3 share जो है, उ तो a plus a, 2a, और minus d, minus, sorry, minus 2d, minus d, minus 3d हो जाएगा, और इनका sum करोगे 3a, और 3d हो जाएगा, यह 7 divide में है, वहाँ जाके multiply, multiply करो तो यह आपके पास आजएगा, पिर a की term एक जगा, d की term एक जगा करो तो यह आजएगा, उसके बाद a की value हमें बता है, 120 है, तो a की जगा मैंन तो आप share निकाल लो, पहला जो लड़का तो उसका share किया था, a minus 2d, a की value 120, d की value किया 55, तो 2 से multiply करोगे, तो 110, minus करोगे तो आपके पास क्या आजएगा, 10 आजएगा, इसी तरह a minus d, a और d की value पुट करो, फिर यह तो 120 है, solve करो तो आपके पास total यह 5 share आजएगे, 5 लड़क अगर इनको आप sum करोगे, तो 600 के बराबर आएगा, और यह सारे पांचो नमबर ap के अंदर है, क्यों? इनका common difference जो है, वो same है, क्या है वो 55, उसके पा question number 12 में आपके पास 3 part है, और condition का given है कि अगर a, b, c, ap के अंदर है, तो पहले part में proof करो, कि यह 3 number भी ap के अंदर है, condition यह condition सेम रहेगी, part अलग अलग है, condition यह कि a, b, c, ap के अंदर है, तो आप proof करो, यह भी ap के अंदर है, तो यह simple आपके question है, अब एक चीज़ में बता दू, exercise के start में मैंने बतायता है, arithmetic mean क्या होता है, किसी भी 3 number, कोई भी 3 number ap के अंदर होंगे, तो उनका arithmetic mean क्या होगा, जो दर्म condition आपको given है, और find करना है आपको कि यह भी ap के अंदर है, तो जब सम्वाल मेरों ने बोल दिया कि यह 3 ap के अंदर है, तो इसका मतलब है, b क्या होगा, arithmetic mean होगा, सही है, और आप लोग को मैने formula डिराइब करवायब है, कि किसी भी 2 numbers के दर्मयान अगर आपने arithmetic mean निकालना है, तो इसका formula क्या होता है, a plus b over 2, किसी भी 2 numbers के दर्मयान अगर आपने arithmetic mean निकालना हो, तो इसका formula यह होता है, capital A का मतलब arithmetic mean, formula क्या है, जो 2 numbers है, let's say a है आपके पास, और b है, और इसके दर्मयान एक arithmetic mean अगर आपने निकालना है, तो formula क्या है, पहले वाले number और last वाले number को add करो और divide कर दो 2 से, तो इनके दर्मयान आपके पस arithmetic mean आजएगा, तो वही वाला formula अपलाएगा, आपको a और c, यह दो corner करोगे और 2 से divide करोगे, तो इनके दर्मयान arithmetic mean आजएगा आपके पास, और आपको पता है, इनके दर्मयान arithmetic mean क्या है, b है, तो मैंने यह क्या लिख दिया, b इनके लिख दिया, सही है, तो को multiply करवादो, 2 भी बराबर जाएगा, a plus c के, सही है, उसके बाद condition यह है, मतलब आपको जो proof करना है, कि आपको इन तीनों को proof करना है, a p के अंतर है, सही है, अब ज़रा गोश से, आप तोड़ा समझो, बताया है मैं मैंने दुबारा बता रह तो दर्मयानन वनान नंबर क्या होगा, अरिपहिटमेटिक मीन होगा, सही है, अगर यह प्रूफ हो जाएकårए यह नैंबर यह है, इन दोनों नंबर का सही है, तो इसका मतलब यह तीनों नंबर क्या होगे, a p के अंदर होंगे, सही है, क्ईूए है, क्विणके हमने बढ़ CA को अगर आपने proof करना arithmetic mean है तो किस तरह proof करोगे उसकी wording देख लो sorry उसकी working देख लो हमें बता वही फाला formula कि किसी भी दो number के demand अगर आपने कि किसी भी दो number के arithmetic mean निकालना है आपने तो उसका formula यह वाला होता है हमें 1 over bc और 1 over a b इसका arithmetic mean निकालना तो किस तरह करोगे 1 over bc plus 1 over a b और formula के मताबक divide by 2 कर दोगे अब यह जो arithmetic mean जो है अगर यह वाला आ गया तो इसका मतलब यह तिरो number ap के अंदर है आप देखते हैं क्या होता है lcm के आएगा इनका a b c solve करो तो उपपर आपके पास a आ जाएगा इधर आपके पास c आ जाएगा और 1 over 2 को मैंने side पे कर दिया मतलब a किया कि divide हो रहा है 2 सभी a plus c उपपर आपने निकाला है किसके बराबर है 2 b के बराबर है तो a plus c की जगह मैंने 2 b लिख दिया 2 से 2 cancel b से b cancel तो यहां क्या बढ़ जाएगा simple 1 over c है और आपको पता है capital a क्या होता है arithmetic mean इसका मतलब है 1 over c a क्या है arithmetic mean है तो लिख दो कि 1 over c a arithmetic mean है between walubc and walububi इसका मतलब क्या है कि यह three number ap के अनतर है क्यों कि तीन number जब ap के अंदर होते है तो द्रिमयान वाला क्या होता है arithmetic mean होता है और आपका द्रिमयान वाला number arithmetic mean आ गया है तो उसका मतलब है three number क्या है ap के अंतर है सही है झाल झाल झाल